Hello friend, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए क्रोशेट तोरण या तोरण पट्टी का वीडियो नहीं लेके आई। तो यहाँ पे जो मैंने ट्रिपल क्रोशेट बनाया है वो मैं आपको सिखाऊंगी मैंने किस तरह से बनाया है। पिछले वीडियो में मैंने आपको हम डबल क्रोशेट कैसे बताया बनाएंगे वो बताया है, तो आप चैनल पे जाके देख सकते हो। अगर आप नए सीख रहे हो क्रोशेट तोरण बनाना या तोरण पट्टी बनाना तो आप जाके वहाँ पे देख सकते हो या सीख सकते हो। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो और उसके बाजू में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलना। तो मैंने मेरे चैनल पे चेन हम किस तरह से बनाएंगे, हाफ डबल क्रोशेट किस तरह से बनाएंगे, सिंपल क्रोशेट किस तरह से बनाएंगे और डबल क्रोशेट किस तरह से बनाएंगे वो बताया है। तो प्लीज़ आप चैनल पे जाके बाकी के वीडियो को देख लो और इस वीडियो को भी पूरा देखना। तो चलो वीडियो बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, इस तरह से हम क्रोशेट को लेंगे और जो हमारी उंगली है उसके ऊपर इस तरह से सर्कल के जैसे घुमा के लेंगे और बीच में से जिस तरह से हम नॉट लगाते हैं सिंपल उसी तरह से बना के लेना है। और जो हुक है उसको सुई को हुक के बीच में लेके चेन बनानी है। तो हम चेन कैसे बनाएंगे वो भी मैंने बताया है चैनल पे, तो प्लीज़ आप जाके वीडियो को उस वीडियो को ज़रूर देखना। तो इस तरह से मैं आपको बस दिखाने के लिए कुछ चेन बना के बताऊंगी। तो यहाँ पे मैं चेन बना के लेती हूँ। तो इस तरह से चेन बना के हमें फोर चेन बनानी है। वन टू थ्री और फोर। और जो हमारा यहाँ पे फोर नंबर से पहले जो चेन है उसके ऊपर एक और दो। जब हम डबल क्रोशेट बनाते हैं तब हम एक ही बार लेते हैं धागे को सुई के ऊपर, और ट्रिपल क्रोशेट बनाने के समय ये दो बार लेना है। और यहाँ पे जो चेन है पाँच नंबर की उसके ऊपर इस तरह से एक ट्रिपल क्रोशेट बनाना है।
सॉरी, मैं आपको फिर से बताती हूँ। तो इस तरह से टू बार क्रोशेट को लेके नीचे जो फाइव नंबर का चेन है उसके ऊपर इस तरह से पहले टू हुक से, फिर टू और फिर टू। और जो हम डबल क्रोशेट बनाते हैं उस समय हम सिर्फ टू और टू ऐसे टू बार ही टू स्टेप में हमारा डबल क्रोशेट बन जाता है। और Triple Crochet के लिए हमें थ्री बार लेना पड़ता है। उसके बाद आगे फिर से दो बार हुक के ऊपर, सुई के ऊपर क्रोशेट को लेके आगे जो चेन है उसके ऊपर इस तरह से लेंगे। पहले दो, फिर दो और फिर दो, ऐसे Triple Crochet हो गया। फिर से टू बार लेंगे, फिर से टू, टू और टू, ऐसा होता है Triple Crochet. तो फ्रेंड, मैंने मेरे चैनल पे ऐसे double crochet, simple crochet, half double crochet जो वीडियो डाले हैं वो आप ज़रूर देखना। और क्रोशेट में यही डिज़ाइन होती है, उस जो वो आपको आ जाए तो फिर आप कोई भी डिज़ाइन बना सकते हो। तो फिर से इसी तरह से आगे का राउंड बनाना है। सॉरी, तो यहाँ पे मैंने टू बार इस तरह से लेके इसी तरह से पूरा यहाँ तक बनाएँगे। तो फ्रेंड इस तरह से मैंने ये राउंड बनाया। तो यहाँ पे अब हम फोर चेन बनाएँगे और टर्न करेंगे। तो जब हम डबल क्रोशेट बनाते हैं, तब यहाँ पे जो मैंने फोर चेन बनाई है, वहाँ पे हम थ्री चेन बनाते हैं और जब हाफ डबल क्रोशेट बनाते हैं, तब हम टू चेन बनाते हैं और सिंपल क्रोशेट बनाते हैं, तब वन चेन बनाते हैं। वो उसकी लंबाई या साइज़ है। उसके बाद फिर से टू बार लेके यहाँ पे आगे की डबल Triple crochet के ऊपर और एक Triple Crochet. तो फ्रेंड इस राउंड को भी हम ऐसे ही पूरा करेंगे। तो फ्रेंड यहाँ पे मैंने दूसरा राउंड भी पूरा करके लिया। तो इसी तरह से Triple Crochet बनाते हैं। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। तो फ्रेंड बाय।